हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आपके और हमारे अपने चैनल में। दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को हमारी वीडियोस पसंद आती होंगी, काफ़ी अच्छी होती होंगी हमारी वीडियो। इनकेस अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक किया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उसी से आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी और हमको फ्यूचर में और अच्छी वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिला करेगी। ओके दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों आज की वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि मैं आपको बहुत अच्छी सेटिंग्स बताने वाला हूँ, उनको आप ज़रा भी स्किप नहीं कीजिएगा और आप जानिएगा कि क्या वो सेटिंग है, कैसे इन्हें आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके दोस्तों, दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पर आना होगा। प्ले स्टोर पे आने के बाद दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कैसे ये काम करेगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरीके हैमबर्गर मेन्यू पे क्लिक करना है और आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाता है जिसे बोलते हैं प्ले प्रोटेक्ट। ओके दोस्तों, इस ऑप्शन का काम क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों इस ऑप्शन का काम होता है प्ले स्टोर से आप जितनी भी ऐप इंस्टॉल करते हैं उन्हें ये स्कैन करता है। ओके दोस्तों, जितनी भी ऐप आती हैं दोस्तों, इन केस अगर कोई हार्मफुल ऐप है तो उसे ये स्कैन कर देता है और ये उसकी रिपोर्ट डायरेक्ट गूगल को देता है। ओके दोस्तों, और गूगल को इन केस वो थोड़ी हार्मफुल लगती है और उस मिसलीड करती है उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस को, तो वो ऐप को बहुत जल्दी प्ले स्टोर पे से हटा दिया जाता है। ओके दोस्तों, आपको पता नहीं चलता है लेकिन वो हटा दिया जाता है, लेकिन कुछ ऐप फिर भी आपके mobile में इंस्टॉल हो जाती हैं। ओके दोस्तों, उनको हटाया जाता है वो बात की बात आती है। लेकिन दोस्तों इनकेस अगर आप चाहते हैं कि आपके mobile में आप उनको स्कैन कर सकें तो यहाँ पे स्कैन का ऑप्शन आता है, आप उसे स्कैन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, मैंने अभी थोड़ी देर पहले स्कैन किया था, चार ऐप थी जिनको मैंने हटा दिया अपने फ़ोन से। ओके दोस्तों, उनमें से एक ऐप मैंने नोटपैड डाउनलोड की थी जो कि थर्ड पार्टी की थी, उसे मैंने हटा दिया है। ओके दोस्तों, ये सारी ऐप को स्कैन करता है। ओके दोस्तों, लेकिन इसके अलावा एक ऑप्शन यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे सेटिंग में जाके। सेटिंग में जाके आप क्या कर सकते हैं, अगर इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन आपका चालू नहीं है तो इन्हें ऑन कर लीजिएगा, ये ऑटोमेटिकली चीज़ों को स्कैन करेगा, सारी ऐप्स को स्कैन करेगा। देख सकते हैं, scan apps with Play Protect. Play Protect can scan this device and warn you about harmful apps. ऐसा ही ये करेगा, जैसे ही आप इंस्टॉल करेंगे सारी ऐप के बारे में आपको बताएगा। ओके दोस्तों, और जैसे ही कोई हार्मफुल ऐप मिलेगी उसके लिए send unknown apps to Google for better detection, उनको क्या करेगा, गूगल को सेंड कर देगा और डिटेक्शन के लिए। ओके दोस्तों, फर्दर गूगल चेक करेगा, in case they are misleading their terms and condition then they will remove that app.
परमानेंटली। ओके दोस्तों, वो कंसोल से, प्ले स्टोर कंसोल से उसे हटा देगा। ओके दोस्तों, ये हुई हमारी एक सेटिंग। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं एक और अच्छी सेटिंग के बारे में। इसके लिए आपको क्या करना होगा, ये आपको आपके फ़ोन में मिल जाएगी दोस्तों। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आप या तो एडिशनल सेटिंग में जा सकते हैं, इनडायरेक्टली आपको जाना है एक्सेसिबिलिटी में। हर फ़ोन में एक्सेसिबिलिटी android में मिल ही जाता है। एक्सेसिबिलिटी में दोस्तों वो सेटिंग होती हैं जो फिजिकली चैलेंज लोगों के लिए बनाई जाती हैं, जिन लोगों को थोड़ा अच्छे से दिखाई नहीं देता, ओके दोस्तों, जिन लोगों को अच्छे से सुनाई नहीं देता, उनके लिए एक्सेसिबिलिटी बनाया जाता है, जिसके बारे में आपको पहले भी काफ़ी बार बता चुका हूँ। ओके दोस्तों, यहाँ पे एक सेटिंग आती है जिसे बोलते हैं मैग्नीफिकेशन। क्या होती है ये सेटिंग दोस्तों? ज़रूरी नहीं है ये फिजिकली चैलेंज लोगों के लिए है तो हो सकता है आपके लिए ना हो। ओके दोस्तों, लेकिन ये सेटिंग आपके लिए भी है। यहाँ मैग्नीफिकेशन में जाके आप इसे ऑन कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन है, magnify with triple tap, magnify with button. आप दोनों में से कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं इस ऑप्शन को ऑन कर देता हूँ। अब दोस्तों इस ऑप्शन का फ़ायदा क्या होगा, एज इट्स नेम इंडिकेट, और जैसा कि इसके डिस्क्रिप्शन में है, आप जैसे ही अपनी स्क्रीन पर किसी भी ऐप को खोल के तीन बार टैप करेंगे तो जैसे कि मैं आपको एक बार दोस्तों डेमो दिखाने की कोशिश करते हैं। चलिए दोस्तों एक काम करते हैं, हम खोल लेते हैं स्पीच टू टेक्स्ट। ओके दोस्तों, अब दोस्तों मैं इस पर तीन बार टैप करता हूँ, इसको खुल जाने देते हैं, और जैसे ही ये तीन बार टैप करेंगे आपकी ये जो है ये जूम इन हो जाएगी। ओके दोस्तों, जो कि बहुत ही कूल लगेगा। ओके दोस्तों, तो आप इसे इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छी ऐप है ये, बहुत मज़ा आएगा इनकेस अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो बहुत मज़ा आएगा अगर आप यूज़ करेंगे तो। देखिए मैं एक बार सेटिंग को ऑन करके देख लेता हूँ, सेटिंग ऑन हुई है या नहीं, जो कि काफ़ी कूल है। ओके दोस्तों, एडिशनल सेटिंग में आपको जाना है, एसेसिबिलिटी में जाना है और इसे आपको ऑन कर देना है। ओके दोस्तों, magnifying with magnify with triple tap on है कि नहीं, ऑन हो चुका है ये। और ये देख सकते हैं बटन के साथ करना चाहते हैं तो बटन के साथ भी आप कर सकते हैं। और जैसे ही आप करेंगे ये ट्रिपल टैप करने पे आपकी स्क्रीन जूम इन हो जाएगी। ओके दोस्तों, देन दोस्तों इसके अलावा आपको और सेटिंग के बारे में बताना है। एक और सेटिंग है जो कि बहुत amazing है, जो कि आपको मिलेगी कहाँ पर, जो कि आपको मिलेगी फाइल मैनेजर में। दोस्तों फाइल मैनेजर में बहुत सारी ऐसी फाइल्स होती हैं जो कि सीक्रेट होती हैं लेकिन सबके सामने होती हैं, जिनके लिए बहुत सारी ऐप्स आती हैं जिनको हाइड करने के लिए। लेकिन मैं आपको बताऊंगा आपके mobile में ही एक ऐसी चीज़ है जिससे आप इन जितने भी फोल्डर्स हैं इनको कर सकते हैं हाइड। कैसे कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। चलिए दोस्तों यहाँ पे जाके आपको कोई फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है। ओके दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, अभी एक सेटिंग में आप यहाँ पे कर लेता हूँ दोस्तों, एक सेकेंड।
जिससे आपको पता चलेगा कि क्या वो सेटिंग है और किस तरीके से इसे यूज़ करना है। ओके दोस्तों, दोस्तों क्या होता है आपके mobile में, यहाँ पे जैसे कि ये फोल्डर है और मैं एक फोल्डर यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा जैसे कि जिसका नाम है इंटेलिजेंट सीवी। अब मैं इसे होल्ड करके इसे रीनेम करूँगा। ओके दोस्तों, रीनेम करने के लिए मुझे इसके आगे एक डॉट लगाना है। डॉट का काम क्या होता है दोस्तों, दोस्तों जितने भी डेवलपर होते हैं, जितने भी हार्ड कोडेड डेवलपर होते हैं, वो क्या करते हैं, किसी भी चीज़ को हाइड करने के लिए उस फोल्डर के आगे डॉट लगाते हैं। देखिए दोस्तों, डॉट लगाते ही वो फोल्डर हाइड हो जाता है। इन केस अगर आपको इस हिडन चीज़ को चेक करना होता है तो आप क्या कर सकते हैं, सेटिंग में जाके, यहाँ पे सेटिंग में जाके शो हिडन फाइल को खोल सकते हैं। ओके दोस्तों, अब यहाँ पे आके चेक करेंगे तो वो फाइल आपको मिल जाएगी। जैसे कि देख सकते हैं इंटेलिजेंट सीवी यहाँ पे आ चुका है। ओके दोस्तों, अब आप इसे दोबारा रीनेम करके इसका डॉट हटा सकते हैं, तो आपको ये बिना हिडन फाइल के भी दिख जाएगा। ओके दोस्तों, सेटिंग के, तो जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो में आपको कुछ काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। ओके दोस्तों, अब मैं सेटिंग में जाके अगर इस ऑप्शन को बंद भी कर दूंगा तो भी वो फाइल आपको शो होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं इंटेलिजेंट सीवी नाम का फोल्डर आपको शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो में आपको काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर पसंद आई हो आज की वीडियो तो लाइक करना बनता है, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल बनता है और बेल आइकन को भी दबा देना। ओके दोस्तों, वीडियो में एक भी सेटिंग आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।